Everyone, welcome to Maya shares. आपके दिमाग में दो तीन क्वेश्चन चल रहे होंगे। क्वेश्चन नंबर वन कि क्या एलआईसी का शेयर आगे फ्यूचर में अच्छा परफॉर्म कर सकता है? नंबर टू कि क्या एलआईसी में और अधिक गिरावट संभव है? नंबर थ्री, क्या मुझे अभी खरीदारी करनी चाहिए? ये तीन क्वेश्चन जो है वो काफ़ी बेसिक हैं और ये लगभग हर निवेशक के दिमाग में अभी आ रहे हैं। तो मैं कोशिश करूंगा कि स्ट्रेट फॉरवर्ड इन्हीं तीनों क्वेश्चन पे बात किया जाए। तो सबसे पहले हम लोग ये बात करते हैं कि क्या एलआईसी के शेयर प्राइस में और अधिक गिरावट संभव है। अभी बात कर ले, पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं कि करीब 21.33% की गिरावट हो चुकी है और अगर आपने इसका आईपीओ में अप्लाई किया था और अगर आपको आईपीओ अलॉट हुआ है तो आपके पोर्टफोलियो में करीब 30% की गिरावट दिख रहा होगा, क्योंकि जब से ये ओपन हुआ है ये लगातार डाउन साइड का परफॉर्मेंस दिया है और ये एक निगेटिव ट्रेंड में चला गया है। अब बात करते हैं कि क्या इसमें और अधिक गिरावट संभव है। तो इसके लिए हम लोग इसके चार्ट को थोड़ा सा देख लेते हैं, वहाँ पे कुछ पॉइंट क्लियर हो जाएंगे आपको। तो सबसे पहले यहाँ पे हम देखेंगे, लास्ट डे मैंने इसके फंडामेंटल को लेकर के बात किया था। अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो you can watch that video, link मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप उसे देख सकते हैं और इसके फंडामेंटल को बेहतर ढंग से समझ सकते हैं। उसके विषय में हम लोग आगे बात करेंगे कि कैसे और अधिक आप इसके बारे में नॉलेज इकट्ठा कर सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं, जब आप देख रहे हैं यहाँ पे स्टॉक जो है वो रेगुलर फॉल हो रहा है और एक दिन भी ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन नहीं हुआ था और लास्ट डे जो था वो ट्यूसडे के दिन ये एक ग्रीन कैंडल का बनाया और उसके बाद आज मार्केट जो ओपन हुआ तो हमने बात किया था कि काफ़ी बुलिश कैंडल बनाया हुआ था तो अपसाइड का मोमेंटम देने का चांस बन रहा था और वैसा हुआ भी। आप देखेंगे अगर मैं इसके वन आवर टाइम फ्रेम पे लगाता हूँ चार्ट को तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से स्टार्टिंग जब हुआ मार्केट का शुरुआती फेज में मार्केट में एक अच्छी बाइंग आई इसमें और प्राइस बहुत अच्छे तरीके से मूव किया और एक गुड बाइंग है क्योंकि यहाँ पे आप कैंडल देखेंगे काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल बनाया हुआ है। There is no confusion for the buyer, तो यहाँ पे कोई कंफ्यूजन नहीं रहा, लेकिन इस कैंडल में कंफ्यूजन है, सेलर हावी है। खैर यहाँ पे रिट्रेसमेंट हुआ है, ये छोटे-छोटे कैंडल है, अभी भी कंफर्मेशन नहीं है कि ये मार्केट जो है ये निगेटिव चला जा सकता है। रीजन मैं आपको बताता हूँ। अगर थंब रूल की बात करें तो रूल ये होता है कि अगर मार्केट अपसाइड या डाउन साइड का मूवमेंट करता है तो 50% तक रिट्रेसमेंट वाजिब समझा जाता है। तो इस कैंडल को अगर हम ज्वाइन करें, इस कैंडल को अगर देखें तो इस कैंडल का 50% लगभग यहाँ होगा, तो वहाँ तक तो ये मार्केट रिट्रेस कर चुका है। अगर ये मार्केट इसके डाउन साइड जाता है और उसके बाद हमारा ये इस कैंडल का सपोर्ट बनेगा जो कि 680 के आसपास है, और ये सपोर्ट ब्रेक होने के बाद मार्केट डाउन साइड का मोमेंटम दे सकता है, पॉसिबिलिटी है ऐसी। लेकिन अगर यहाँ से अप साइड का मूवमेंट देता है तो ये एक अच्छी बाइंग आ सकती है आई लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन में। अब बात कर लेते हैं कि क्या यहाँ पे बाइंग किया जा सकता है। तो सबसे पहली बात कि अगर आप इसके फंडामेंटल को नहीं जानते हैं तो बाई करना व्यर्थ है, क्योंकि जिस चीज़ के बारे में आप जानते नहीं हैं वहाँ पे आपको अपने पैसे नहीं फूकने चाहिए, फर्स्ट बात। और दूसरी, अगर आप इसके फंडामेंटल को जानते हैं तो you might know that ये कंपनी का फंडामेंटल ठीक ठाक है, और दूसरी चीज़ कि कंपनी के पास कोई डेट नहीं है। और तीसरी बड़ी बात, चूँकि कंपनी पूरे ओवरऑल मार्केट में इन्वेस्टेड है तो मार्केट जब तक गिरेगा एलआईसी गिरेगा। क्यों गिरेगा? क्योंकि जब भी कोई निवेशक कोई भी कंपनी में पैसा कोई तभी लगाएगा जब वो देखेगा कि कंपनी का ग्रोथ अच्छा होगा, कंपनी प्रॉफिट अर्न करेगी। एलआईसी के केस में क्या है, एलआईसी तभी प्रॉफिट कमाएगी जब मार्केट अच्छा परफॉर्म करेगा, क्योंकि इसके 25% जो कि एक बड़ी अमाउंट है, 25% कैपिटल तो मार्केट में इन्वेस्टेड है। अब मार्केट ही जब डाउन साइड का परफॉर्मेंस देगा तो एलआईसी में बड़े प्लेयर एंट्री नहीं बनाएंगे। क्यों नहीं बनाएंगे? क्योंकि परफॉर्मेंस नहीं है तो प्रॉफिट कम आएगा, तो एलआईसी का शेयर प्राइस मूव नहीं करेगा। कब तक? जब तक मार्केट का पोजीशन डाउन रहता है। आप यहाँ पे निफ्टी का चार्ट मैं आपको दिखाता हूँ। ये निफ्टी का चार्ट है फ्रेंड्स, और ये डेली टाइम फ्रेम पे है। आप देखेंगे यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम में एक बॉटम रिवर्सल पैटर्न है वो बना हुआ है, और यहाँ से मार्केट में अपसाइड का मोमेंटम की संभावना हो सकती है। आज के मार्केट ने ट्राई भी किया था कि ये फर्स्ट वाले ग्रीन कैंडल के ऊपर क्लोज करने का, लेकिन लास्ट आवर में सेलिंग आ गया, जिस कारण से मार्केट क्लोज नहीं कर पाया। तो यहाँ पे एक थोड़ा सा निगेटिव सिनेरियो क्रिएट हो गया है। जब तक ये लेवल के ऊपर मार्केट क्लोज नहीं करता है तब तक वी कैन से नथिंग. तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान रखना, अगर यहाँ पे ये इस लेवल को ब्रेक करता है, जो 15,700 का लेवल है 1507, तो ये लेवल ब्रेक करता है तो एक डाउन साइड का मोमेंटम देखने को मिलेगा, और वैसा सिनेरियो फिर एलआईसी में भी क्रिएट होगा, जिससे उसके प्राइस फर्दर डाउन जा सकते हैं। अब तीसरी सबसे बड़ी चीज़ कि क्या हमें एलआईसी में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो friends, you can ask to yourself, आप खुद से पूछ सकते हैं कि क्या मार्केट इसी तरह से डाउन साइड का परफॉर्मेंस देता रहेगा और ये कितने दिनों तक देगा। लगभग एक अंदाज़ा लगाइए कि ग्लोबल जो इंडेक्स है या अपना इंडिया का जो इंडेक्स है निफ्टी, वो कितने दिनों तक डाउन साइड का परफॉर्मेंस दे सकता है। आप देख रहे होंगे ये करीब मैं आपको बता देता हूँ एटीन अक्टूबर 2021 यहाँ पे 18,000 के आसपास एक हाई को टच किया था 18,600। फ्रेंड्स यहाँ पे ये जो लेवल है मैं आपको बता दूँ 18,616 का ये लेवल है, वहाँ पे टच किया था और उसके बाद से मार्केट उस लेवल को फिर टच नहीं किया, लगातार डाउन साइड का परफॉर्मेंस दे रहा है। अब ये कितने दिन तक इस जोन में रहता है, अगर मार्केट का प्राइस अप साइड निकलता है तो LIC का प्राइस जाहिर सा बात है अच्छा परफॉर्मेंस करेगा। और एक चीज़ हम भी, हम लोग भी सब लोग जानते हैं कि मार्केट इसी तरह से डाउन साइड का परफॉर्मेंस देता नहीं रहेगा, इंडेक्स अप साइड जाएगा। और चूंकि LIC पूरे मार्केट में इन्वेस्टेड है, वो लगभग हर छोटी बड़ी कंपनियों के शेयर खरीदे हुए हैं, तो जब मार्केट का परफॉर्मेंस अच्छा होगा तो LIC अप साइड का मूवमेंट श्योरली देगा। तो अगर आप सोचिए कि 15 साल या 10 सालों के बाद मार्केट कहाँ तक जा सकता है, उसी हिसाब से LIC के शेयर प्राइस को आप प्रेडिक्ट कर पाएंगे। अब मैं थोड़ा सा आपको ये चीज़ बता दूं, ये तो हो गई LIC की बातें। अगर आप इसके बारे में फर्दर इन्वेस्ट करना चाहते हैं, फर्दर नॉलेज को ग्रो करना चाहते हैं, तो जस्ट गूगल में जाइए और आप maya shares लिख करके सर्च कीजिए। आप maya shares लिख कर सर्च करेंगे तो आपको maya shares की वेबसाइट मिल जाएगी। वहाँ पे इसका, यहाँ पे आप सेकंड वेबसाइट देखेंगे तो यहाँ maya shares की वेबसाइट है, वहाँ पे LIC के शेयर को लेकर के काफ़ी बेहतर एनालिसिस किया गया है। और आप यहाँ पे LIC के शेयर प्राइस टारगेट को देख सकते हैं कि हमने काफ़ी कंजर्वेटिव रह करके इसका एनालिसिस किया है और बड़ी-बड़ी बातें नहीं की है कि हाँ LIC ये कर सकता है वो कर सकता है। आप इस आर्टिकल को देख सकते हैं, ओवरव्यू ले सकते हैं कि हाँ क्या परफॉर्मेंस रह सकता है LIC का, और आप अपना निर्णय स्वयं लें। आप फ्रेंड्स थोड़ा सा हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आप क्या सोच रहे हैं LIC के बारे में और LIC कैसा परफॉर्मेंस कर सकता है, क्या इसके शेयर प्राइस का टारगेट आप अनुमान लगा रहे हैं इन द अपकमिंग ईयर। तो फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइए। I will wait for that. Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।